उत्तर प्रदेश जनपद बहराइच तहसील कैसरगंज विकासखंड फखरपुर के ग्राम पंचायत शिवराजपुर के दुजाईपुरवा से निकलकर एक खबर सामने आ रही। बता दें कि पीड़ित महिला जिसका नाम रुचि वर्मा है, दहेज के लिए सास, नंद, ससुर, देवर व पति इन लोगों के द्वारा दहेज की बात को लेकर पति पत्नी को डेढ़ वर्ष पहले मारपीट कर घर से भगा दिया गया था। तब से आज तक पीड़ित महिला थाने के चक्कर लगा रही है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं की जा रही है। महिला ने महिला थाने में भी न्याय की गुहार लगाई, फिर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई हुई जो कि लाचार बेसहारा सहारा महिला छोटी सी बच्ची को लेकर घूम रही अधिकारियों का गेट खर्चा रहे खटखटा रही है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। खबर वायरल होने के बाद उच्च अधिकारियों के द्वारा क्या कार्रवाई की जाती है, पीड़ित को न्याय मिलेगा या नहीं? मीडिया सेल मंडल प्रभारी वेद प्रकाश त्रिपाठी के साथ जन, जनपद सहायक ब्यूरो चीफ मोहम्मद शफीक अहमद की खास रिपोर्ट।
जनपद बहराइच ठीक है थाना फखरपुर और ग्राम पंचायत दुजईपुरवा में उपस्थित हूँ।
के ग्राम
ये पीड़ित महिला खड़ी है थोड़ा इससे हम वार्ता करते हैं इसको क्या समस्या है।
मेरा नाम रुचि वर्मा है। मैं फखरपुर थाने विजयपुरा की रहने वाली हूँ। मेरी शादी यहीं पास महाराज गजाधरपुर महाराजपुरा में हुई है। मेरे सास ससुर देवर नंद मेरे पति दहेज के लिए बहुत मुझे दंडित करते हैं। मेरे पिता मेरे पिता बहुत गरीब हैं, इसीलिए दहेज बहुत दिया, लेकिन उनके हैसियत से ज़्यादा ही दिया, लेकिन वो लोग समझ नहीं रहे।
काफ़ी दहेज दिया
हमको मारते हैं, पीटते हैं, यहाँ भेज जाते हैं। दो मही दो साल से यहाँ बैठी हूँ और ये बच्ची जो गोद में है वो हमारे यहाँ ही जन्म ली है।
पति और सास ससुर का क्या नाम है?
मेरे ससुर का सुरेश नाम है, मेरे पति का लक्ष्मी नारायण नाम है, मेरे सास का मुन्नी देवी नाम, मेरे देवर का घनश्याम नाम है, मेरी नंद का बबली नाम है।
नंदो वंदो सब गिना तो दान करते हैं परिवार के?
खाली एक सदस्य को छोड़ के छोड़ के छोटा देवर बस।
तो की क्या मांग है कि जितना आपके माँ बाप ने दहेज दिया है और उससे मतलब उन उन लोगों की इच्छा नहीं भरी है और दहेज चाहते हैं?
हाँ सोने की जंजीर मांगते हैं, कहते हैं जाइए अपने पापा से कहिए सोने की जंजीर दें हमको और जाइए एक मोटरसाइकिल दें, लेकिन मेरे पापा ने गाड़ी का पैसा दे दिया था, लेकिन वो लोग गाड़ी भी मांगते हैं, उल्टा हमको फंसा रहे
हम्म। तो ये बताइए कि दो साल से आप यहाँ रह रही हैं तो इसका खाना खर्चा कौन देता है इस बच्ची का आपका?
जी कोई नहीं जी, मेरे माँ बाप खुद उठाते हैं।
माँ बाप आपके दो साल से खर्चा दे रहे हैं दो साल से पति और कोई ससुर आपके घर आया लेने के लिए आपको नहीं आया?
जी कोई नहीं आया था।
कोई नहीं।
जी।
तो मान लीजिए दो साल का जो खर्चा है ये आपके माँ बाप आपका उठा रहे हैं।
जी।
हाँ अच्छा है बताइए।